Hello and welcome to our YouTube channel Royal Academy. देखिए, कुछ स्टूडेंट्स ने हमें पेपर को आ, क्या किया, फॉरवर्ड किया और बताया गया कि इस पेपर को हमने डाउनलोड किया। Now the first and foremost thing, हमें नहीं पता ये पेपर जो है वेदर ये JkpSI का ही है या नहीं है, क्योंकि यहाँ पे एडिटेड फॉरवर्ड किया गया है। आगे जो इसका पेपर है उन्होंने इस पेपर को कट किया है। क्या पता ये पेपर सही है या गलत है, पहले आप इस पेपर को देखोगे, क्योंकि जो भी कुछ बता रहे हैं ये 18 डेट का है, कुछ बता रहे हैं नहीं ये जो है टेन टेंथ ऑफ दिसंबर का, सॉरी इलेवेंथ ऑफ दिसंबर का है, कुछ बता रहे हैं नहीं ये ट्वेंटियथ ऑफ दिसंबर का है। जो भी है आपको, आप जब क्वेश्चंस इसके देखोगे, आपके पास भी ये पेपर मिला होगा, क्वेश्चंस देखना और इसको वेरीफाई करना वेदर ये JkPSI का ही पेपर है कि या किसी और का पेपर है। नाउ अब हम मान के भी चलेंगे अगर ये JkPSI का ही पेपर है, जिस किसी बस शिफ्ट का है, अगर ये जेकेएसएसबी की वेबसाइट से वेबसाइट से इसको डाउनलोड किया है तो ये टेक्निकल ग्लिच हो सकता है, क्योंकि आपको पहले ही बताया गया कि from thirtieth of December till second of Jan जो है पेपर जो आंसर की होगी वो क्या है वो अपलोड की जाएगी। और बैक एंड पे वेबसाइट पे बहुत सारे काम चलते हैं, हर एक वेबसाइट पे काम चलते हैं, वैसे भी जेकेएसएसबी के वेबसाइट पे काम चलते हैं। तो क्या है अपलोडिंग में होगा कि अब आंसर की लेटर ऑन जिसको एक्सेस करेंगे इस डेट पे, और एक्सेस कभी क्या है टेक्निकल ग्लिच की वजह से हो जाता है अगर ये जेकेएसएसबी की वेबसाइट से हुआ होगा। नाउ सेकेंडली अगर ये किसी दूसरे पोर्टल से दूसरे पोर्टल से इसको क्या किया गया है, एक्सेस किया गया होगा या किसी वेबसाइट से इसको डाउनलोड किया गया होगा, then it's a very shameful act, it's a very shameful act है। अगर ये दूसरे किसी, सबसे पहले ये ट्रस्ट डेफिसिट क्यों आ जाता है, क्यों बोर्ड से ट्रस्ट उठ जाता है। अभी बोर्ड कुछ टाइम पहले डिसाइड करता है कि थर्टियथ दिसंबर हम आपको क्या देंगे, thirtieth December till second of Jan हम आपको आंसर की आ, मतलब एक्सेस कर पाओगे। अब आंसर की देखो दो दिन पहले आ जाती है, इन एक्ट्स की वजह से क्या है ट्रस्ट डेफिसिट आ जाता है। अब इतना तो छोड़ो, कुछ यूट्यूबर्स तो इस पर अब बड़े बड़े यूट्यूबर्स तो अब इस पर कट ऑफ डिसाइड करने लगे। हमने आपको बार बार बताया कि सीबीटी में कोई भी आपको कट ऑफ नहीं बताएगा, क्योंकि देखो आपको क्वेश्चन देखो, अगर मैं इस पेपर को पढ़ूंगा और मुझे अगर क्वेश्चंस खुद नहीं आएंगे आएंगे इसमें कुछ क्वेश्चंस नहीं आएंगे कुछ आएंगे, तो मैं डिसाइड करूंगा कि ये जो शिफ्ट है ना ये हार्ड शिफ्ट है, क्योंकि मुझे क्वेश्चंस ठीक नहीं हुए। अगर मेरे क्वेश्चंस ठीक हो रहे हैं ना, मैं तो बता रहा हूँ ये मीडियम शिफ्ट है या इजी शिफ्ट है, और उस बेस पे मैं डिसाइड कर रहा हूँ what will be the cut off. तो ये जो कट ऑफ जो भी आपको बता रहे हैं ना, ये सारा जो है ना झूठ कट ऑफ होते हैं, क्योंकि सीबीटी में जो इंसान बैठा होगा ना खुद, मैं तो मान के चल रहा हूँ ये कभी सीबीटी में बैठे नहीं है, क्योंकि सीबीटी में नॉर्मलाइजेशन भी हो जाती है। सीबीटी में कोई एक शिफ्ट जो है ईजी शिफ्ट होता है, कोई एक शिफ्ट मीडियम शिफ्ट होता है, कोई एक शिफ्ट हार्ड शिफ्ट होता है। लेटर ऑन नॉर्मलाइजेशन करके क्या है एक स्कोर बताया दी जाता बताया दिया जाता है जो उसका कट ऑफ हम बोलते हैं। तो अनटिल एंड अनलेस देखो, अगर हर एक शिफ्ट की आंसर की बाहर अगर आई होती, फिर शिफ्ट को देखा होता उन्होंने, और लेटर ऑन अगर वो कोई रेंज बताते कट ऑफ को, मान के चलते चलो थोड़ा बहुत इन्होंने एनालिसिस करके तो कट ऑफ बता दिया। अभी तो चलो अगर हम मान के चलेंगे यही पेपर है तो इस पर कौन सा कट ऑफ डिसाइड होगा? तो कट ऑफ जब डिसाइड होगा जब आंसर की तमाम बाहर आ जाएगी, thirtieth of December to second of Jan, इन इनके बिटवीन अगर कोई कट ऑफ आपको बता भी देगा और पेपर सारे शिफ्ट के देख के अगर आपको कोई कट ऑफ बता रहा है तो ठीक कट ऑफ है। और यूजुअली जो रियल कट ऑफ होता है ना वो तो रिजल्ट के टाइम पे ही पता चलता है। So don't get misleaded in the rumours. अपना जो बेस्ट दे रहे हो बेस्ट स्टार्ट करना देते जाओ हर एक एग्जाम में, until and unless you will not get success. Hopefully everyone will get success. Okay, thank you, bye.